मुझे बहुत प्रसंदा है कि अनेक विद्वान सदस्या ने इस बिल पर अपने विचार व्यक्त किये और सब ने बिल के प्रतिक अपने सुझाओं के साथ निश्य दुरूप से संतोस व्यक्त किये भारत क्रसी के छेतर में और क्रसी उत्पादन के छेतर में एक तोर से महारत हासिल किये हुए और किसानों के परिश्रम के परणाम सरूप ये महारत आने वाले कल में और बढ़ती ही जाना है इस दिसा में मैं समस्ता हूँ कि ये बिल बावती अच्छी भावना से सरकार लेकर आई है सबी सदस्यों ने इसका समर्थन भी किया है तो प्रोसिस्सिंग से समवन्दिक जितने अनुवब सील लोग है वो इसके बियोजी में, सीनेट में, परिशद में हैं और दूसरा संसत का प्रदे दो भी परिशद में रहेगा इस बात का प्रावधान इस बिल में है खेती का नूना खिलाफ किसान अंदोलन लगातर जारी है एक पासे जिते किसान खेती का नून रद करवोंडी जिद ते अड़े होईने त्योन अबलो संगर्शन तेज किता जारी है ओथे ही मोदी सरकार अपने फ्यांस लेते विल्कुल भी पिछे हटन नू तेयार नहीं केंदरी मंत्री अबलो लगातार खेती कनूना दास समर्थन किता जारी है ओथे याज मुर्तों खेती मांत्री नरिंदर तोमने रास सबाचोव पाशन दुरान खेती कनूननू किसाना लई फायदे मंद दसे आए मानी सबापती मोदे निफ्टेम बिल फरवरी 19 में राज्य सबा में आया था उसके बाद इस्थाई समीती में गया इस्थाई समीती में कुछ संसोधन हुए उन संसोधनों को मंद्री परस्द ने सुईकार किया और फिर दुबारा से राज्य सबागे समक्षे विमर्स के लिए आया है मुझे बहुत प्रसंदा है कि अनेग विद्वान सदस्या ने इस बिल पर अपने विचार व्यक्त किये और सब ने बिल के प्रति अपने सुझाओं के साथ निश्य दुरुप से संतोस व्यक्त किया और इसके लिए मैं सभी मानुभवों का हिर्दे से बहुत आभार प्रगट करता हूँ और उन्हें धन्यवाद देना चाहता हूँ निफ्टम और आई आई एफ्पिटी ये दोनों संस्थान पहले से इस्थित है और फूर्ट प्रोसेसिंग के छेतर में काम कर रहे हैं लेकिए आज की परिश्थिती में हम सब इस बात को भली बात ही जानते हैं कि हमारे देश की किसान हितेसी नीतियां किसानों का परिश्रम उनकी जगरूपता उन सब के परड़ाम सरूप चाहे खाद्यान का विसे हो चाहे बागवानी का विसे हो चाहे क्रसी से समंदित अन्य जो उत्पाद हैं उनका विसे हो सब में हमारा देश अगरणी तेजी के साथ होता जा रहा है पूरे विस्वे भी अगर हम तुलना करें तो कहीं हम उत्पादन के छेतर में क्रमांग एक पर हैं कहीं दो पर और लगातार जहां दो पर हैं वहां हमारे लोगों का कोशिस है कि हम एक पर आएं ऐसी इस्थिति में स्वाबबी रूप से हम सब के सामने प्रमुख रूप से एक विस्थ है कि हमारी नीतियां उत्पादन केंद्रित रही उत्पादन के छेतर में हम लोग बहुत तेजी के साथ आगे बढ़े और आज निरंतर इस दिसा में हमारे किसान प्रगति कर रहे हैं लेकिन फसल के उपरांत जो फसल का प्रबंधन होना चाहिए यह आज भी हमारे सामने संकट का विस्थ बना हुआ है चाए वो बंडरन का विस्थ हो चाए कोल्ड चेन का विस्थ हो चाए प्रोसिसिंग का विस्थ हो इन सब छेतरों में हम लोग प्रतिवर्श चर्चा करते हैं सरकारी उपारजन भी होता है बाकि सारी चीज भी होती है लेकर उसके बावजूद भी जो बरबादी हो रही है बरबादी के करण परेवन का भी नुकसान हो रहा है किसान का भी नुकसान हो रहा है तो इस दिसा में निश्यत रूप से अभी हम सब लोगों को काम करना काफी आवशक है और जब हम फूट प्रोसेसिंग की बात करते हैं तो यह एक शेत्र आज ऐसा है जो क्रसी के शेत्र में इस्थित अनेक समस्याओं को समाधान दे सकता है खादि पदार्थों की बरबादी को रोक सकता है रोजगार के अवसर सर्जित कर सकता है और हमारे जो उत्पाद है उन उत्पादों को विस में भी एक बड़ा इस्थान देला सकता है और इस द्रश्टी से भारत सरकार ने फूट प्रोसेसिटिंग मिनिश्टी को अलग से बनाया और उस मिनिश्टी के माध्यम से अनेक योजनाओं का सरजन किया पाशन दुरान नरिंदर तोमर ने देश्दे किसाना नूँ खेती कानून अदास मर्थन करन दी अपील किती है इस देनार ही उना केहके खेती कानून मोदी सरकार बलों बदिया पावना नार किसाना लें बढाए गएने और मुझे कहते हुए परसनदा है कि फूड प्रसेदिंग मिनिस्ट्री के एक अंपरेला इसकी में किसान संपधा योजना इस योजना के अंतरगत अभी तक जो काम हुआ है उसमें 106 लाख तन फूड को संवरक्षा और प्रसेसिंग के अंतरगत लाया गया है इसी छेतर में अगर हम देखेंगे तो इस योजना के अंतरगत 444 लाख ये रोजगार के अवसर भी सरजित हुए और 147 लाख किसान इस से निश्य दुरूप से लाभान बित हुए अभी पिछली दिनों आप सब लोगों के ध्यान में आया होगा जब आत्मनिर्वर पैकेज की चर्चा हुई एक लाख करोड़ों रुपय का इंफाइस्टेक्चर फंड एग्रिकल्चर के छेतर में दिया गया और फिसरी जैनिवल अस्वेंटरी और उसके साथ साथ दस हजार करोड़ों रुपया फूट प्रसेसिंग के लिए भी दिया गया जो छोटी यूनिटें हैं उनको सरकार की मदब मिले और वो छोटी यूनिटें एक जिला एक उत्पाद के तहट कुछ उत्पादों के लिए वो काम करें जिससे कि हमारी छोटी जो इंड़स्टी है वो खड़े हो और यह दस हजार करोड़ों रुपय इसकीम के माध्यम से इन लोगों तक पहुँचें इस दिसा में काफी अच्छे से काम करने की कोशिस की जा रही है लेकिन हम सब इस बात को जानते हैं कि भारत क्रसी के छेतर में और क्रसी उत्पादन के छेतर में एक तोर से महारत हासिल किये हुए और किसानों के परिस्रम के प्रणाम सरूप ये महारत आने वाले कल में और बढ़ती ही जाना है और इसलिए जब इन फसलों के प्रबंदन की बात आईगी तो निश्य दूरुप से प्रोसेसिंग की तरह तरफ हमको बढ़ना पड़ेगा बाकि जो इंफरस्टेक्शर है वो एक लाग करोड रुपए का इंफरस्टेक्शर फंड है उसके माद्यम से हो रहा है क्रसी विबाग की जो अनेक स्कीम है उनके माद्यम से हो रहा है लेकिन जब प्रोसेसिंग के छेतर में हम आगे बढ़ेंगे तो निश्य दूरुप से ह को एक दीक्षित मेन पावर की आवशक्ता होगी और ये मेन पावर खड़ी हो और ऐसे संस्थान जो संस्थान सभी परकार से सक्षम हो और वो देशी नहीं दुनिया में भी एक प्रतिश्ठित संस्थानों के रूप में जाने जाएं उनकी अपनी छमता हो उनकी अपनी इस्सिती हो उनको अपनी स्वतंदरता हो वो स्वायम अपने नेड़ें ले सकें स्वायम अपने कोर्से चला सकें स्वायम अनेक इनिवस्टियों से विद्वानों से इंडस्टी से विदेश से ब्यवहार कर सकें इसके लिए निश् प्रगट किये थे स्टेंडिंग कमेटी ने भी संसोधन किये उन संसोधनों को भी हम लोगों ने सुईकार किया है और मुझे लगता है कि अभी कुल मिला के ये दोनों सहस्थान चार सो के आसपास में पावर को जोड़ते हैं लेकिन जब इनको अंतर राश्टी महत्तों का धर जब मिल जाएगा तो यह हमाई IIT और IIM के बराबर हो जाएंगे तो निश्यत रूप से सिक्षा से जुड़े हुए लोग टेकनलोजी से जुड़े हुए लोग और जो इस शेतर में च्छातर आना चाहते हैं वो सब इस पर और आकर सित होंगे उनके भविस्टी की दृष् हमारी में पावर खड़ी होगी तो निश्यत रूप से प्रासेसिंग बढ़ेगी प्रासेसिंग बढ़ेगी तो अन्तुदों को अत्वा किसान को फाइदा होगा रोजगार के अफसर सिर्जित होंगे और हम अपने निदियाग को भी बढ़ा सकने में सफल होंगे इस दिसा में मैं समझता हूं कि ये बिल बहुत ही अच्छी भावना से सरकार लेकर आईए सबीस अदस्यों ने इसका समर्थन भी किया है और मैं बहुत अधिक न बोलते हुए मैं आप सब लोगों को यहीं अनरोद करना चाहता हूं कि बिल की मंसा को समझते हुए हम सब लोग इसे सम एक बात इसमें हमारे सिभा जी ने उठाई थी कि राष्टी महतु का संस्थान बन जाएगा तो आरक्षण का क्या होगा तो मैं उनको आस्वस करना चाहता हूं कि राष्टी महतु का संस्थान बनेगा तो राष्टी महतु के जितने कानून है आरक्षण सभी इस पर लागू होंगे इसलिए आरक्षान इसमें रहेगा इसलिए वेफिकर रहना चाहिए एक बात यह आई है किसानों को इसमें रहना चाहिए तो मैं विनवर्टा के साथ आग्रे करना चाहता हूं स्टेंडिंग कमेटी में भी संभबता यह विसाया होगा चुकि यह विसे फूड प्रोसेसिंग से जोड़ा हुआ है तो प्रोसेसिंग से संभधिक जितने अनुबव सील लोगें वो इसके बियोजी में सीनेड में परिशद में हैं और दूसरा संसत का प्रदेदु भी प्रदान मंत्री मोदी सने खेती मंत्री इंडरिंदर तोमर कन्नून दा समर्थन करेने ते वार वार खेती कन्नूननों किसाना लई फायदे मंद आख रेने ब्योरे रिपोर्ट पंजाबी लोग चैनल